हेलो व्हाट्सअप गाइस, मेरा नाम है आकाश। स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Av Box Office में एक बार फिर से। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो हॉलीवुड, टॉलीवुड और बॉलीवुड की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं भारत फिल्म के पूरे 15 दिन के world wide box office collection के बारे में। और दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि इस फिल्म ने करा है अपने 15 दिनों में कितने करोड़ का कारोबार और दोस्तों ऑडियंस का क्या कहना है इस फिल्म को लेकर के। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो बेल आइकन को भी प्रेस जरूर करिएगा। चलिए दोस्तों, अगर हम बढ़े हमारी फिल्म की तरफ। वेल फैंस, अगर हम बात करें भारत फिल्म की तो भारत फिल्म को डायरेक्ट करा है Ali Abbas जैसे शानदार डायरेक्टर ने, जो कि इससे पहले Salman Khan सर जी के साथ में हमको नजर आए थे टाइगर जिंदा है जैसी शानदार फिल्म में। वहीं पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म का बजट तकरीबन 165 करोड़ रुपए है और इस फिल्म को वर्ल्ड वाइड 6000 से भी ज़्यादा स्क्रीनों पर लॉन्च करा गया है। वहीं पर अगर बढ़े इस फिल्म के प्रोड्यूसर की तरफ तो दोस्तों इस फिल्म के खुद प्रोड्यूसर है Salman Khan सर जी। दोस्तों इस फिल्म के नाम को शानदार स्टार कास्ट नजर आ रही है, जिसके नाम को नजर आएंगे Salman Khan सर जी, Katrina Kaif जी, Tabu जी, Disha Patani जी, Sunil Grover जी और Jackie Shroff जैसे शानदार एक्टर। वहीं पे दोस्तों अगर बढ़े इस फिल्म की आईक्यूपेंसी की तरफ तो दोस्तों इस फिल्म को अपने Box Office पे लगे हुए को 15 दिन पूरे हो चुके हैं और दोस्तों यह फिल्म अभी भी अपनी आईक्यूपेंसी बना के रखी है वर्ल्ड कप होने के बावजूद। वहीं पे दोस्तों अगर बढ़े इस फिल्म के Box Office Collection की तरफ तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली थी 42 करोड़ 30 लाख रुपए की। वहीं पे दोस्तों इस फिल्म ने अपने वीकेंड में कमाए थे 95 करोड़ 50 लाख रुपए। इस फिल्म ने अपने पहले हफ्ते का कलेक्शन करा 179 करोड़ 60 लाख रुपए। वहीं पे इस फिल्म ने अपने 10वें दिन में कमाए तकरीबन 4 करोड़ रुपए। इससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म का पहला हफ्ता था तकरीबन 9 दिनों का और 9 दिनों में इस फिल्म ने कमाए थे 179 करोड़ 60 लाख रुपए। वहीं पे इस फिल्म ने अपने 10वें दिन का कलेक्शन करा 4 करोड़ रुपए और इस फिल्म ने अपने 11वें दिन का कलेक्शन करा 6 करोड़ 50 लाख रुपए। 12वें दिन का कलेक्शन करा 6 करोड़ 25 लाख रुपए। 13वें दिन का कलेक्शन करा 2 करोड़ 70 लाख रुपए। 14वें दिन का कलेक्शन करा तकरीबन 2 करोड़ 30 लाख रुपए। और दोस्तों ये फिल्म अपने 15वें दिन का कलेक्शन करते हुए नजर आ रही है तकरीबन 2 करोड़ रुपए। इसी के साथ में दोस्तों इस फिल्म का इंडिया का नेट कलेक्शन होता है 203 करोड़ तकरीबन 60 लाख रुपए। वहीं पे दोस्तों अगर बढ़े इस फिल्म के ग्रॉस कलेक्शन की तरफ तो दोस्तों इस फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है 240 करोड़ रुपए। वहीं पे अगर दोस्तों बढ़े इस फिल्म के ओवरसीज के कलेक्शन की तरफ तो दोस्तों इस फिल्म ने ओवरसीज से अब तक कमा लिए है 65 करोड़ रुपए और इस फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है 305 करोड़ रुपए। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जहां पर इस फिल्म का बजट है 165 करोड़ रुपए, वहां पर यह फिल्म का नेट कलेक्शन हो चुका है 203 करोड़ रुपए। इसका मतलब दोस्तों यह फिल्म सुपरहिट हो चुकी है। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है कि यह फिल्म लाइफ टाइम कलेक्शन कितना कर पाएगी नेट में, 300 करोड़ या फिर 250 करोड़? हमें अपनी ओपिनियन कमेंट करके जरूर बताएं। और साथ ही साथ में हॉलीवुड, टॉलीवुड और बॉलीवुड की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।